पाकिस्तान में एक हिंदू परिवार के पात सदस्यों की मौत के बाद भारती मीडिया में घटना को लेकर सुर्खियां बनी हुई है न्यूस चैनल्स और वेबसाइट्स कह रही हैं कि पाकिस्तान में हिंदू अपर अत्याचार के क्रम में ही ये घटना भी हुई है और वहाँ उन्हें इसलिए मारा गया क्योंकि ये हिंदू परिवार था भारती मीडिया के ये जानकारी पूरी तरह से गलत है इसकी सच्चाई हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे टाइम से उन्हें दावा किया कि ये घटना पाकिस्तान में हिंदू समुदाय पर अत्याचारों का एक और उदाहराण है इसके बाद चैनल ने रिपोर्ट किया कि भाजपा ने संयुक्त राष्ट मानव अधिकार आयोग को पाकिस्तान में हिंदू पर हो रहे अत्याचार का संग्यान लेने को कहा है एक बार बहुत गिनवने तरीके से सामने आया है मैं मानता हूँ कि अंतराष्ट्री मानव अधिकार संगटनों को United Nations के Human Rights Organization को और सभी अंतराष्ट्री समुदाय को इसके बारे में अपनी चिंता भी बतानी चाहिए उसकी दखल लेनी चाहिए और पाकिस्तान जैसे देश की जो सत्ता जिस पद्धती से चलाते है उसके बारे में इस विशे में आक्षे में E.N.I. ने अपनी रिपोर्ट में पाकिस्तान के आउटलेट The News International को क्रेडिट दिया है इस रिपोर्ट में लिखा है कि रामचंद एक मेघवाल हिंदू थे और उनकी उम्र 35 से 36 वर्ष थी वो लंबे समय से टेलर की दुकान चलाते थे वो शान सुभाव व्यक्ति थे ये घटना सभी के लिए चौकाने वाली थी ANI की स्टोरी हिंदुस्तान टाइम्स, इंडिया टुडे, याहू न्यूस, इंडिया डॉट कॉम, जी फाइफ और हिंदुस्तान ने रिपब्लिश की वियॉन और जी न्यूस इंग्लिश ने भी ANI इंपूर्स के आधार पर कुछ ऐसी ही रिपोर्ट्स पब्लिश की बाचपा सदसी सुरेंद्र पुनिया ने इंडिया.com की रिपोर्ट शेयर करते हुए लिखा, इसी लिए CAA की जरूरत है ये घटना रिपोर्ट करने वाले हिंदी आउटलिट्स में ABP न्यूस भी शामिल है चैनल ने कहा कि परिवार के पांच सदस्यों की हत्या के बाद पाकिस्तान में हिंदू समुदाए के लोगों के बीच दर का महौल है प्रो भाजपा प्रोपगेंडा वेबसाइट और पिंडिया ने भी कमिनल एंगिल के साथ ही इसे रिपोर्ट किया अब आते हैं इसकी सक्चाई पर असल में इस परिवार के शक्स ने ही पूरे परिवार को मारा और फिर खुद को भी इस कदर चोड़ पहुचाई कि उसकी भी मौत हो गई भारती मीडिया में अधिकतर रिपोर्ट्स पाकिस्तान के दे न्यूज इंटरनेशनल की स्टोरी के आधार पर लिखी गई हैं लेकिन एनाई और कुछ अन्य आउटलेट्स ने दे न्यूज इंटरनेशनल की पूरी बात लिखने के बजाए अपने सुविधा अनुसार बातें उठाई और अधूरी तस्वीर पेश की है दे न्यूज इंटरनेशनल ने सिरफ ये नहीं बताया था कि रामचन में इखवाल और उसका परिवार मृत पाया गया दे न्यूज इंटरनेशनल ने ये भी बताया था कि परिवार का मुखिया रामचन अपने परिवार का हत्यारा था उसने अपनी पत्नी लक्ष्मी माई और तीनों बच्चों का कतल इसलिए किया क्यूंकि उसे अपनी पत्नी पर अवयद संबंद रखने का शक्त था दे न्यूज इंटरनेशनल की रिपोर्ट में आगे बताया गया है कि इस घटना की शिकायत लक्ष्मी माई के भाई तीरत राम ने दर्ज कराई थी वही पाकिस्तान के अख़बार The Dawn ने ये रिपोर्ट किया कि राम चन ने बेरोजगारी की कारण अपने परिवार की हत्या की और फिर खुदकुशी कर ली The Dawn और The News International के वर्जिन में वजह कांतर तो है लेकिन दोनों जगहों पर यही कहा गया है कि हक्तिया राम चन नहीं की है पाकिसान के एक स्थानिये चैनल पर इस वामले की एक वीडियो रिपोर्ट है इस रिपोर्ट में रिपोर्टर को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि लोगों ने सुबह दर्वाजा तोड़ा और अंदर सभी मृत पाये गए जबकि राम चन जखमी हालत में था उसने इसको वास मारी वो नहीं उटे तो वो अंदर आया उसने देखा कि दर्वाजा बंता दर्वाजा कट कट आया तो नहीं खोला तो हमसायों की मदल से उसने इस दर्वाजे को खोला अंदर दाखिल हुआ तो देखा कि उसके बतीचे उसके दो बतीचिया और भापी कतल मर चुके हैं जबके उसका भाई शदीद जखमी हालत में है जिसके गला काटा हुआ है उसको जखमी हालत में इसी वीडियो रिपोर्ट में रिपोर्टर ने रामचन की बहन से भी बात की मृत रामचन की बहन ने बताया कि रामचन के पास बीते दो साल से कोई भी काम नहीं था और वो बेरोजगार था इसके लावर रामचन की पत्नी के भाई तीरत राम ने जो FIR दर्ज करवाई है उसमें भी इस बात का जिक्र है कि रामचन का परिवार तंगी की हालत से परिशान था और रामचन की पत्नी उससे इस बाबत सवाल भी करती रहती थी तो इस तरह से पाकिस्तान में एक हिंदू शक्स ने कथित तोर पर अपने पूरे परिवार की हत्या कर दी और फिर खुद भी आदमत्या कर ली इस घटना को भाती मीडिया में सामपरदाइक रंग देते हुए ये कहकर दिखाये गया कि ये पाकिस्तान में हिंदू समुदाय के खिलाफ होने वाले अपराद का हिस्सा है झाल